ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है क्योंकि अभी भारत सरकार ने जारी कर दिया है, लास्ट पंद्रह दिसंबर है इसका लास्ट डेट ई के वाई सी करने का। आप सभी को पता होगा एलपीजी गैस कनेक्शन में ई के वाई सी होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप लोग अपना गैस का सब्सिडी फ़ायदा उठा सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या क्या प्रोसेस करना है, अभी मैं आपको ये इसका लाइव प्रूफ भी दिखा रही हूँ, अभी ये क्या कैसे है और कितना दिन तक रहेगा, अभी सब मैं आपको लाइव प्रूफ यहाँ पे दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है एलपीजी गैस कनेक्शन में, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं एलपीजी गैस ई केवाईसी, ध्यान दे ई केवाईसी नहीं करवाई तो बंद हो सकती है गैस सब्सिडी, ये है आखिरी तारीख। तो यहाँ पे आप नीचे पढ़ सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखा गया है एलपीजी गैस उपभोक्ताओं के लिए एक जारी खबर सामने आई है, अगर आप चाहते हैं कि आपको सब्सिडी का लाभ मिल रहे तो आपको तुरंत ही ई केवाईसी करवा लेनी चाहिए। ई केवाईसी बायोमेट्रिक के माध्यम से की जाएगी, इसके लिए सभी गैस एजेंसियों को निर्देश दिया गया है। ई केवाईसी का कार्य पंद्रह दिसंबर तक चलेगा। तो यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया कि ये पंद्रह तारीख तक ये लास्ट डेट है। तो इसको कैसे करना है लाइव प्रोसेस में अभी आपको बताने वाली हूँ। इसको आप घर बैठे भी कर सकते हैं, मगर उसके लिए आपके आधार कार्ड में फ़ोन नंबर लिंक होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी ये ऑथेंटिकेट आप घर बैठे भी कर सकते हैं, ठीक है, एक ओटीपी के द्वारा। नहीं तो आपको वहाँ पे एजेंसी में जाना ही पड़ेगा, नहीं तो आप ये ऑनलाइन घर बैठे नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये प्रोसेस मैं अभी बताने वाली हूँ, तो ये प्रोसेस को आप अपने फ़ोन से भी घर बैठे कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको एक गूगल को ओपन कर लेना है, वहाँ पे सर्च करना है माई एल पी जी। तो यहाँ पे सर्च करने के बाद इस तरह का यहाँ पे दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए my L P G in home, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है सबसे पहले। उसके बाद आपको इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होगा। तो यहाँ पे देखिए तीन तरह का यहाँ पे गैस कनेक्शन यहाँ पे शो हो रहा है, भारत गैस, एच बी इंडियन। तो आपको जो गैस का कनेक्शन है उसी पर यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो अभी मैं यहाँ पे भारत गैस का करने वाली हूँ, तो यहाँ पे भारत गैस पर यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए आपको पहले आपका यूज़र आईडी नहीं है, तो यहाँ पे न्यू यूज़र आईडी पर यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने पर आपको यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। जो नया यूज़र्स है उसके लिए यहाँ पे सत्रह डिजिट का एलपीजी आईडी यहाँ पे दे के यहाँ पे या तो आप यहाँ पे नॉर्मल सर्च भी कर सकते हैं, यहाँ पे स्टेट डिस्ट्रिक्ट वगैरह यहाँ पे सर्च करके डिस्ट्रीब्यूटर नाम को सर्च करके उसके बाद यहाँ पे आप खाते में रजिस्टर है नंबर, वो नंबर को यहाँ पे एंटर करना है।
जो आपके
उसके बाद इस कैप्चा को यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर आईडी क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद उस आईडी क्रिएट होने के बाद यहाँ पे आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस शो होगा। तो यहाँ पे आपको उस वो मोबाइल नंबर और कैप्चा को यहाँ पे फिल करके लॉगिन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आप लॉगिन हो जाएंगे अपने आईडी एलपीजी पर। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपका यहाँ पे सब डिटेल्स वगैरह सब यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं consumer name, Aadhaar number, distributor code, distributor name सब यहाँ पे शो होगा। उसके बाद यहाँ पे ओके कर देना। ओके करते ही आपको इस तरह का डैशबोर्ड होगा। तो यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे कस्टमर कंसोल यहाँ पे सब दिख रहा है, यहाँ पे आपका नंबर वंबर सब यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद आप अपने यहाँ पे रिफिल यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ट्रैक your refill पर यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना बार आपने रिफ़िल किया है अपना गैस सिलेंडर को, कितना बार आपने यहाँ पे लिया है और आपके खाते में कितना रुपए आया है, कितना नहीं आया, सब यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ पे आपको साइड में यहाँ पे दिखेगा पेमेंट कैंसिल अमाउंट। तो यहाँ पे इनका केस में यहाँ पे केवाईसी इनका कंप्लीट हुआ ही नहीं है, इसीलिए यहाँ पे इनका पेमेंट कैंसिल हुआ है, ठीक है। तो अब इसको पेमेंट सक्सेस करने के लिए इनको क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले आपको इनको केवाईसी करना ज़रूरी है। तो इसको कैसे करेंगे, उसके पहले आपको बैक आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आधार ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आधार ऑथेंटिकेशन का यहाँ पे ऑप्शन है, तो यहाँ पे I agree that पर आपको यहाँ पे सबसे पहले टिक करना है। उसके बाद आपका आधार नंबर का लास्ट डिजिट यहाँ पे शो होगा, तो यहाँ पे आपको ये कैप्चा को एंटर करके यहाँ पे जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। उसके बाद यहाँ पे उस ओटीपी टाइप कर देना है। उसके बाद वहाँ पे ऊपर कैप्चा को एंटर करना है। उसके बाद ऑथेंटिकेट पर क्लिक करना है। ऑथेंटिकेट पर क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे इस तरह का स्टेटस शो होगा। तो यहाँ पे देखिए ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुली यहाँ पे शो हो रहा है। अब यहाँ पे आपको फिर से बैक आ जाना है, आपको फिर से चेक करना है। अब आपका यहाँ पे चेक कैसे होगा, तो फिर आधार ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए आपका स्टेटस इस तरह का यहाँ पे शो होगा, your KYC is already completed. तो यहाँ पे आपका इस तरह का स्टेटस शो होगा। तो वहाँ पे ऑथेंटिकेशन अब कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आपको फिर से बैक आना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Aadhaar link to LPG account, तो यहाँ पे भी येस हो गया है। अब यहाँ पे देखिए Aadhaar link to bank account, ये भी येस हो गया है। तो यहाँ पे सब कुछ कंप्लीट हो गया है। आपको घर बैठे मैंने ये प्रोसेस समझा दिया। अगर आपके आधार कार्ड में नंबर लिंक है तो आप ये प्रोसेस आराम से घर बैठे कर सकते हैं, आपको कहीं पे जाने का ज़रूरत नहीं है। आप आप चेक भी करेंगे आधार ऑथेंटिकेशन में जाके, वहाँ पे आपका स्टेटस इस तरह का ऑलरेडी यहाँ पे कंप्लीट शो हो रहा है, तो आपका जाने का ज़रूरत नहीं। जिसका वहाँ पे कंप्लीट नहीं शो हो रहा है और जिसका आधार कार्ड में फ़ोन नंबर लिंक नहीं, वही सिर्फ जाए अपना नज़दीकी डिस्ट्रीब्यूटर के पास, वहाँ पे जाके ई के वाई सी ज़रूर कराए। और जिसका लिंक है वो इस तरह का कर सकते हैं, ठीक है। प्रोसेस तो बहुत आसान तरीके से मैंने आप सभी को समझा दिया है। I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो जिसको समझ में आया है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, जिसको भी हेल्प हुआ है और थोड़ा सा भी मेरे वीडियो से हेल्प हुआ होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और प्यारा सा एक कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह से नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।